Hello everyone, welcome to hpcompetitiveexams. आशा करता हूँ आप सभी अच्छे होंगे और स्वस्थ होंगे। तो जैसा आप सभी को पता है, जीके की हमने सीरीज जो है चलाई हुई है जिसका नाम है GK booster for HPSSC। ठीक है, इसकी जो है आज नौवीं क्लास है हमारी, इससे पहले आठ क्लासें मैं ले चुका हूँ। जो नए बच्चे जुड़ रहे हैं उनको बता दूँ, वीडियो की जो टाइमिंग रहती है शाम को साढ़े आठ बजे डेली जो है हम इसका लाइव प्रीमियर करते हैं शाम को साढ़े आठ बजे। इससे पहले आठ लेक्चर मैं ले चुका हूँ, नहीं देखे हैं किसी ने तो इसी वीडियो के एंड में आपको प्लेलिस्ट मिल जाएगी या डिस्क्रिप्शन में जो है प्लेलिस्ट का लिंक मिल जाएगा। ठीक है, उस प्लेलिस्ट में जो हमारे प्रीवियस आठ लेक्चर है वो आपको मिल जाएंगे। डिस्क्रिप्शन में ही हमारा लिंक है टेलीग्राम का, जहां पे आपको जो है फ्री ऑफ कॉस्ट जो है पीडीएफ प्रोवाइड करा दी जाती है। ठीक है, इसी लेक्चर की नहीं, अन्य भी जितनी हिमाचल प्रदेश के एग्जाम्स के लिए इंपॉर्टेंट पीडीएफ्स है, ठीक है, वो चाहे किसी भी सब्जेक्ट की हो, वो हमारी टेलीग्राम ग्रुप में जो है फ्री ऑफ कॉस्ट आपको प्रोवाइड करा जाती कराई जाती है। उसका लिंक डिस्क्रिप्शन में है। लगभग छः हज़ार से ज़्यादा बच्चे जो है उसमें जुड़े हुए हैं टेलीग्राम ग्रुप से, तो आप भी जुड़ जाइएगा वहाँ पे। फर्स्ट क्वेश्चन तरफ हम आज के मूव करते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन हमारा क्या कह रहा है, भूरी सिंह संग्रहालय कहाँ स्थित है। ठीक है, बहुत से बच्चों ने क्वेश्चन देखा होगा, बहुत से बच्चे इस क्वेश्चन को जानते हैं। ठीक है, इसका जो सही आंसर है वो है चंबा, हमारा यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। ऑप्शन नंबर ए हमारा यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है, अभी अगर हम नग्गर की बात करें, कुल्लू के अंदर लोकेटेड है, यहाँ से भी क्वेश्चन बनता है। शिमला की बात करें, अंद्रेटा की बात करें, यहाँ पे भी क्या है, ये फेमस है किसी के लिए, किसी कुछ यहाँ पे यहाँ पे भी एस्टेब्लिश्ड हुआ है, कोई संग्रहालय है यहाँ पे भी। ठीक है, इन्हीं तीनों जगहों पे, तो चारों ऑप्शन से हम बात करें, चंबा की अगर हम बात करें तो भूरी सिंह म्यूजियम कब बना था, उन्नीस सौ आठ। ठीक है, उन्नीस सौ आठ में जो है भूरी सिंह म्यूजियम बना था, राजा भूरी सिंह ने जो है इसकी स्थापना की गई थी। कहाँ पे, चंबा में। और जो हमारी कांगड़ा और बसोली जो कला है, ठीक है, कांगड़ा कला है, हमारी बसोली कला है, ठीक है, जो ये कलाकृतियाँ हैं, आर्ट है, वो जो है यहाँ पे स्थापित किया गया है भूरी सिंह म्यूजियम में। नग्गर कहाँ पे है, तो ये कुल्लू डिस्ट्रिक्ट के अंदर है नग्गर। और पुलिस के एग्जाम में प्रीवियस यहाँ से क्वेश्चन आ चुका है। नग्गर में क्या है, यहाँ पे है Roerich art gallery. Roerich art gallery कहाँ पे है, तो ये कुल्लू का जो नग्गर है वहाँ पे है। अगर हम यहाँ पे बात करें शिमला की, शिमला में क्या है, तो हमारा स्टेट म्यूजियम, हमारा जो स्टेट म्यूजियम है वो शिमला के अंदर लोकेटेड है। और अंदरेटा के अंदर क्या है, हमारी Sardar Sobha Singh art gallery. Sardar Sobha Singh art gallery कहाँ पे है, तो ये हमारी अंदरेटा के अंदर लोकेटेड है। नेक्स्ट क्वेश्चन तरफ मूव करें। नेक्स्ट है, प्रसिद्ध हरि राय मंदिर किस जिले में स्थित है। फेमस जो हरि राय टेम्पल है वो लोकेटेड है हमारा कहाँ पे, ये भी चंबा डिस्ट्रिक्ट के अंदर ही लोकेटेड है हमारा। ऑप्शन नंबर डी हमारा यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। अभी क्वेश्चन जो है आपको कभी कभार कंफ्यूज कर देता है, ठीक है, क्योंकि बहुत सारे मंदिर है जो कि अलग अलग डिस्ट्रिक्ट के अंदर है और वो डिस्ट्रिक्ट जो है कंफ्यूज करती है। जैसे अगर हम बात करें गौरी देवी या गौरी शंकर टेम्पल की, ठीक है, तो गौरी शंकर टेम्पल की बात करें तो वो चंबा के अंतर्गत भी है, हमारा हमीरपुर के अंतर्गत भी है गौरी शंकर टेम्पल। ठीक है, तो ये कंफ्यूज कर सकते हैं थोड़ा सा जो है ये क्वेश्चन कंफ्यूज कर सकते हैं आपको। तो अगर हम हरि राय के मंदिर की बात करें, चंबा के अंदर है। इसके अलावा किसको बनवाया किसने था, एक क्वेश्चन बनता है, तो लक्ष्मण जो वर्मन थे, ठीक है, लक्ष्मण वर्मन द्वारा जो है ये बनवाया गया था। लक्ष्मण वर्मन ने जो है हरि राय टेम्पल जो था ये फेमस बनवाया था। इसके अलावा जो दो टेम्पल मुख्य पूछे जाते हैं चंबा डिस्ट्रिक्ट से, वो आपको याद करना है। यहाँ पे ग्रुप ऑफ एटी फोर जो टेम्पल का है, चौरासी मंदिरों का समूह है, वो कहाँ पे है, भरमौर चंबा के अंतर्गत है। और राधा कृष्ण टेम्पल, राधा कृष्ण टेम्पल कहाँ पे है? तो ये भी चंपा, चंबा के अंतर्गत लोकेटेड है, जो कि 1825 में बना था। अगर हम यहाँ पे बात करें हमीरपुर की, तो हमीरपुर से मैंने आपको बता दिया गौरी शंकर टेम्पल ये यहाँ का भी है, लेकिन यहाँ का जो हमीरपुर बोर्ड पूछता है और हमीरपुर बोर्ड ने बहुत बार जो है चार से पाँच बार इसे रिपीट किया है, वो है नर्ब नर्मदेश्वर मंदिर। वो कौन सा है? वो है नर्मदेश्वर मंदिर। तो ये कहाँ पे है? ये हमीरपुर के अंदर ही लोकेटेड है। सिरमौर से अगर हम बात करें तो त्रिलोकपुर टेम्पल कहाँ पे है? सिरमौर डिस्ट्रिक्ट के अंदर है और शिमला से आप सभी को पता है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन की हम बात करें, सिड्डू निम्न में से किस क्षेत्र का जो है एक मुख्य व्यंजन है, ठीक है। हालांकि काफ़ी डिस्ट्रिक्ट में जो है बनाया जाता है। अगर हम यहाँ पे बात करें तो हिमाचल की जो धाम है, ठीक है, कांगड़ी धाम होगी आपकी, मंडियाली धाम होगी, अन्य जो भी जो है जब भी विवाह शादी होती है कुछ भी, ठीक है, तो ये फेमस होते हैं। तो सिड्डू की अगर हम बात करें तो ये मोस्टली जो किस रीजन का है, तो कुल्लू यहाँ पे हमारा राइट आंसर हो जाएगा। ऑप्शन नंबर डी जो है यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा हमारा। अगर यहाँ से अगर हम बात करें, दो और इम्पोर्टेंट पूछे जाते हैं, छांग, छांग क्या है, ठीक है, तो छांग जो है देसी शराब है, ठीक है, देसी शराब है। ये कहाँ पे फेमस है? ये है लाहौल स्पीति, लाहौल स्पीति में जो है ये फेमस है। नेक्स्ट देखते हैं हम, 2011 की जनगणना के अनुसार किस जिले में जो है लिंगानुपात की कमी आई है? जो हमारा सेक्स रेशो है उसमें जो है कमी देखी गई है कौन सी डिस्ट्रिक्ट के अंदर? अगर हम बात करें जो हमारा सेंसस 2011 है, 2011 की जो जनगणना है उसके अनुसार तो ये आई है किन्नौर में। हमारा ऑप्शन नंबर यहाँ पे सी जो है यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। किन्नौर की जो जनसंख्या है, जो लिंगानुपात है, माफ़ कीजिएगा, अठारह सौ इक्यावन से घट के कितना हो गया है, अठारह सौ अठारह हो चुका है, सॉरी आठ सौ इक्यावन से घट के आठ सौ अठारह हो चुका है किन्नौर का। यहाँ से दो तीन क्वेश्चन बनते हैं जनगणना से, ठीक है, मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनते हैं। एक तो डायरेक्टली जो है पूछा जाता है हिमाचल प्रदेश की जो आ, आपका लिंगानुपात है वो कितना है, जो सेक्स रेशो है हिमाचल प्रदेश का वो है नौ सौ बहत्तर बाय थाउजेंड, ठीक है, कितना है हिमाचल प्रदेश का, नौ सौ बहत्तर है। और सबसे अच्छा जो लिंगानुपात है या सबसे ज़्यादा लिंगानुपात है वो है हमीरपुर डिस्ट्रिक्ट का। कहाँ का? हमीरपुर डिस्ट्रिक्ट का। यहाँ का जो लिंगानुपात है वो है एक हज़ार पचानवे और सबसे कम कहाँ का है तो अभी हमने डिस्कस किया किन्नौर का, ठीक है। इसी अगर हम बात करें कि सब घनत्व कितना है, डेंसिटी कितनी है हिमाचल प्रदेश की, दो क्वेश्चन आते हैं। एक तो आपसे जो है सेक्स रेशो पूछेगा, लिंगानुपात पूछेगा, और सेकंड में आपसे पूछेगा घनत्व या फिर डेंसिटी, पॉपुलेशन डेंसिटी कितनी है हिमाचल प्रदेश की, तो वन टू थ्री आपको याद करना है। एक सौ तीन वर्ग किलोमीटर जो है हिमाचल प्रदेश की क्या है, डेंसिटी है। अब यहाँ से दो क्वेश्चन जो बनते हैं, एक तो एरिया पूछा जाता है हिमाचल प्रदेश का, मोस्ट इंपोर्टेंट है आपके पुलिस के एग्जाम के लिए, ठीक है, जो सभी को पता है पचपन हज़ार छः सौ तिहत्तर वर्ग किलोमीटर जो है हिमाचल प्रदेश का क्या है, एरिया है, ठीक है, पचपन हज़ार छः सौ तिहत्तर वर्ग किलोमीटर जो है हिमाचल प्रदेश का एरिया है। हमने परसों जो है डिस्कस किया था, परसों के कल डिस्कस किया था कि हिमाचल प्रदेश का गठन कब हुआ था, पंद्रह अप्रैल उन्नीस सौ अड़तालीस। पंद्रह अप्रैल उन्नीस सौ अड़तालीस को हिमाचल प्रदेश का गठन हुआ, तब हिमाचल प्रदेश का एरिया कितना था। एक क्वेश्चन जो है इस तरीके से थोड़ा सा घुमा के पूछता है एग्जामिनर। पंद्रह अप्रैल उन्नीस सौ अड़तालीस को जब हिमाचल प्रदेश का गठन हुआ तो हिमाचल प्रदेश का जो आपका क्षेत्रफल था वो था सताईस हज़ार एक सौ आठ किलोमीटर। कितना था? सताईस हज़ार एक सौ आठ किलोमीटर स्क्वायर जो था वो हिमाचल प्रदेश का एरिया हुआ करता था उन्नीस सौ अड़तालीस में। सबडा कुड्डू जल विद्युत परियोजना निम्न में से किस नदी पर स्थित है? ठीक है, आकाश पब्लिकेशन की बुक आई होप आप पढ़ रहे होंगे himachal gk के लिए। तो यहाँ से जितनी भी जल विद्युत परियोजना है, जल विद्युत परियोजना का जो चैप्टर है, ठीक है, जो ये आपका टॉपिक है, इसे एक बार जरूर पढ़ लीजिएगा। यहाँ से क्वेश्चन जो है हंड्रेड परसेंट, हंड्रेड परसेंट मैं कह रहा हूँ कि यहाँ से क्वेश्चन डेफिनेटली ही डेफिनेटली बनता है। अगर हम सबड़ा कुड्डू की बात करें तो ये कौन सी नदी के ऊपर है? तो ये पब्बर नदी के ऊपर है। हमारा ऑप्शन नंबर ए यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। पूछा जाएगा कहाँ पे है तो शिमला डिस्ट्रिक्ट के अंदर। कौन सी डिस्ट्रिक्ट के अंदर है? शिमला डिस्ट्रिक्ट के अंदर है। और पूछा जाएगा दो तीन क्वेश्चन डायरेक्टली, ठीक है, जो क्या क्या बनते हैं। एक तो इसकी प्रोडक्शन कैपेसिटी पूछेगा, 111 मेगावाट की इसकी प्रोडक्शन कैपेसिटी है। और अगर हम बात करें कि किसके द्वारा बनाई जा रही है तो हिमाचल प्रदेश पावर जो कॉरपोरेशन लिमिटेड है, एच पी पी सी एल द्वारा जो है ये बनाई जा रही है। और इसे जो फंड दिया जा रहा है वो दिया जा रहा है एशियन डेवलपमेंट बैंक द्वारा, ठीक है। इसका जो इसको जो पोषित किया जा रहा है वो ए डी बी द्वारा किया जा रहा है। अभी आप मुझे कमेंट करके बताओगे कि where is the headquarter of Asian Development Bank, ठीक है, ए डी बी का जो हेडक्वार्टर है वो कहाँ पे लोकेटेड है। त्रिपिटक किस धर्म ग्रंथ, किस धर्म के जो है वो ग्रंथ है? तो त्रिपिटक का जो थे ये आपके बौद्धिज्म के ग्रंथ है। ऑप्शन नंबर हमारा कौन सा यहाँ पे ए जो है हमारे यहाँ पे राइट आंसर बन जाएगा, ठीक है। इनकी जो लैंग्वेज है वो है पाली। कौन सी भाषा में लिखे गए हैं? ये जो है पाली भाषा में लिखे गए हैं। है कौन कौन से? त्रिपिटक, ठीक है, तीन पिटक है। कौन कौन से है? जो आपका पहला है वो है सुत पिटक, अगर हम बात करें सेकंड है आपका कौन सा? अभिधम्म पिटक, और तीसरा है विनय पिटक। जो फर्स्ट है उसमें बौद्धिज्म के जो प्रिंसिपल है, जो उपदेश है, उसके बारे में वर्णन किया गया है। अगर हम अभिधम्म पिटक की बात करें, जो सेकंड पिटक है उसमें धार्मिक जो रूल होते हैं, ठीक है, जो बौद्धिज्म के धार्मिक रूल है उनसे दिया गया है। और जो मोस्ट इंपॉर्टेंट है वो है थर्ड, जिसे हम बोलते हैं विनय पिटक, विनय पिटक। और इसमें जो इनके संघ होता है, ठीक है, जो संघ के नियम है, बौद्ध धर्म के जो संघ के नियम है उसके बारे में डिस्कस किया हुआ है, ठीक है। तो कौन सी किससे रिलेटेड है, कौन से धर्म से रिलेटेड है? बौद्ध धर्म से रिलेटेड है। कंबोडिया में स्थित अंकोर वाट का प्रसिद्ध मंदिर किसने बनवाया था? ठीक है, कंबोडिया में कौन सा मंदिर है? अंकोर वाट का जो फेमस टेम्पल है किसने बनवाया था? पहले तो क्वेश्चन आएगा कि ये किसके लिए फेमस है, तो विष्णु, ठीक है, भगवान विष्णु का टेम्पल है। किसने बनवाया था? इसे बनवाया था सूर्यवर्मन सेकंड ने। ये किसने बनवाया था? सूर्यवर्मन सेकंड। तो इसमें जो है डिस्कस करने की कोई ज़्यादा बात नहीं है। नेक्स्ट देखिएगा, 1860 में प्रकाशित नील दर्पण में नील की खेती करने वालों की दुर्दशा चित्रित है, ये इसके लेखक कौन है? तो 1860 में जो है एक नाटक जो है प्रस्तुत किया गया, जो कि बांग्ला में काफ़ी फेमस है, ठीक है, बांग्ला में जो है बहुत फेमस है ये। इसका नाम क्या था? नील दर्पण, नील दर्पण। तो इसके लेखक कौन है? इसके लेखक है दीनबंधु। ऑप्शन नंबर सी हमारा यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। इस क्वेश्चन को लिख लीजिएगा, ये प्रीवियस पेपर में पूछा गया है। किस वर्ष आतंकवाद निरोध अधिनियम POTA, prevention of terrorism act जो है लागू किया गया? तो ये लागू किया गया हमारा 2002 में। ऑप्शन नंबर हमारा कौन सा बन जाएगा यहाँ पे? डी राइट आंसर बन जाएगा।
ठीक है, हमारा कौन सा बन जाएगा यहाँ पे, डी हमारा यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। इससे पहले दो जो है अधिनियम आए थे, एक टाडा आया था टाडा करके और एक आया था पोटा करके, ठीक है, पोटा नहीं पोटो करके, ठीक है। ये आया था आपका कब, 1985 में, और उसके बाद 2001 में आया था आपका पोटो करके। इन दोनों को जो है बाद में मर्ज कर दिया गया, रिप्लेस कर दिया गया किसके द्वारा, पोटा द्वारा, जो कि आपका कब लागू हुआ, 2002 में लागू हुआ। नेक्स्ट देखिएगा, क्षुद्र ग्रह निम्न में से किसके बीच चक्कर लगाते हैं? जो एस्ट्रॉयड होते हैं, ठीक है, क्षुद्र ग्रह इंग्लिश में से बोलते हैं एस्ट्रॉयड्स, तो ये किन ग्रहों के बीच में चक्कर लगाते हैं? ये लगाते हैं जो मंगल और बृहस्पति की जो बेल्ट्स है उसके बीच में जो है चक्कर लगाते हैं। ऑप्शन नंबर हमारा यहाँ पे कौन सा हो जाएगा, ए जो हमारा यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। टोटल कितने ग्रह हैं हमारे सौरमंडल में, तो आठ ग्रह हैं। अगर हम बात करें छोटा, सबसे छोटा ग्रह कौन सा है तो बुध है, और सबसे बड़े की बात करें तो उनमें से कौन सा है, बृहस्पति है। फोमोस और डिमोस किसके जो है उपग्रह है, तो फोमोस और डिमोस जो है वो आपके मंगल के ही उपग्रह है। नेक्स्ट देखिएगा, बच्चे के लिंग का निर्धारण कौन करता है? ठीक है, बच्चे का जो लिंग होता है उसे जो है डिफाइन कौन करता है, तो पिता के जो गुणसूत्र होते हैं वो डिफाइन करते हैं बच्चे का जो लिंग है वो क्या होगा। अगर हम यहाँ पे बात करें मैन की, तो मैन में कौन से क्रोमोसोम्स होते हैं, तो एक्स वाई होते हैं। अगर हम फीमेल की बात करें तो फीमेल में होते हैं आपके एक्स एक्स, जहाँ से क्वेश्चन बनता है। मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल निम्न में से किसके साथ जुड़ा हुआ है? ठीक है, मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल से हम बहुत बार डिस्कस कर चुके हैं, ठीक है, उसी, उसी समय मैंने क्वेश्चन भी पूछा था क्योटो प्रोटोकॉल किससे जुड़ा हुआ है। मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल की बात करें तो ये ओजोन जो डेफिशिएंसी है उससे जुड़ा हुआ है, ओजोन लेयर के जो है जो संरक्षण है उसको उससे जुड़ा हुआ है। ओजोन का जो सिंबल होता है वो होता है वो थ्री, ठीक है, ओ थ्री से, से जो हम डिफाइन करते हैं, इसकी इसे नापा जाता है कि इसमें डॉप्सन में की जो मापने की इकाई है, यूनिट है, वो है डॉप्सन। और कौन से मंडल के अंतर्गत है, समताप मंडल के अंतर्गत है ये, ठीक है, जो हमारा आता है क्षोभ मंडल, समताप मंडल, इस तरीके से, तो समताप मंडल में पाई जाती है कौन सी गैस, ओजोन गैस। और अगर हम बात करें कौन सी गैस इसे जो है हार्म पहुंचाती है, इसे क्षति पहुंचा रही है, वो है सी एफ सी क्लोरोफ्लोरोकार्बन, ठीक है। सी एफ सी किसमें किसमें पाई जाती है, आपकी जो भी ए सी वेंट्स होते हैं, अगर हम बात करें रेफ्रिजरेटर, ठीक है, फ्रियोन गैस भी इसे हम बोलते हैं, फ्रियोन गैस। नेक्स्ट देखते हैं, हमारे शरीर का कौन सा अंग भोजन का मुख्य पाचक और अवशोषक होता है? जो हमारा भोजन होता है, ठीक है, उसका जो पाचन है मुख्यतः कहाँ पे होता है? हमारे भोजन की जो पाचन की शुरुआत है वो कहाँ से हो जाती है, मुख से। हमारे मुंह से जैसे ही हम बाइट लेते हैं वहीं से जो है भोजन पचना शुरू हो जाता है। जब उसमें सलाइवा हमारी लार जो है लगती है उसी उसी समय से जो है उसका पाचन शुरू हो जाता है। और अंत में पचता कहाँ पे है फुल, अगर हम बात करें मुख्य जो पाचक है वो है छोटी आंत, स्मॉल इंटेस्टाइन जिसे हम इंग्लिश में बोलते हैं। इसकी लेंथ पूछी जाती है अक्सर, तो एवरेज की अगर हम बात करें तो इसकी एवरेज जो लेंथ है वो है सात मीटर, ठीक है, इसकी जो एवरेज लेंथ है वो है सात मीटर और ये बड़ी आंत से लंबी होती है। इस शहर में भारत दर्शन पार्क की शुरुआत की गई? ये करंट अफेयर है आपके दिसंबर 2021 के, दिसंबर 2021 के, ठीक है। अभी आपका जो है 12 मार्च।
आज 11 मार्च है, कल 12 मार्च है आपका, कल से जो है हमीरपुर बोर्ड के एग्जाम शुरू हो जाएंगे, तब जो है हम थोड़ा सा एनालिसिस करेंगे उनके। हालांकि 12 और 13 मार्च के जो एग्जाम है उनकी वीडियो मैं आपको नहीं प्रोवाइड करा सकता, लेकिन उसके बाद जितने भी आपके एग्जाम होंगे, ठीक है, उनके क्वेश्चन पेपर मैं आपके लिए प्रोवाइड जरूर कराऊंगा। वहाँ से हम देखेंगे कि हमीरपुर बोर्ड किस मंथ से जो है करंट अफेयर आपके पूछेगा, उसी के बेस पे जो भी हमारे लेक्चर नेक्स्ट लेक्चर आएंगे, ठीक है, उनमें हम वही करंट अफेयर डिस्कस करेंगे जो मोस्ट रिलेवेंट होंगे और जो हमीरपुर बोर्ड पूछ रहा है। अगर हम भारत दर्शन पार्क की बात करें तो इसकी शुरुआत कहाँ पे की गई, तो इसकी शुरुआत की गई दिल्ली के अंतर्गत। हमारा ऑप्शन नंबर कौन सा बनेगा यहाँ पे, ऑप्शन नंबर डी हमारा यहाँ पे राइट आंसर बन जाएगा। ठीक है, इन, इन क्वेश्चन में जो है एक्सप्लेन करने की कुछ इतनी ज़्यादा है नहीं। रामानुज पुरस्कार 2021 निम्न में से किसे दिया गया? रामानुज जो अवार्ड है 2021 किसे दिया गया? ये गया नीना गुप्ता का ऑप्शन नंबर हमारा सी यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। अगर हम बात करें प्रवीण राव की तो हमने कल ही इस बारे में डिस्कस किया था। सेवन्थ जो एम एस स्वामीनाथन अवार्ड है, ठीक है, वो दिया गया किसे? यह दिया गया आपका प्रवीण राव को। नेक्स्ट क्वेश्चन तरफ मूव करें। यूनेस्को द्वारा, ठीक है, यूनेस्को द्वारा जो है भारत के किस उत्सव को सांस्कृतिक विरासत के रूप में मान्यता दी गई है? यूनेस्को ने जो है अभी कौन सा हमारा उत्सव है उसे विरासत के रूप में जो है अडॉप्ट किया है या उसे मान्यता दी है? ये है दुर्गा पूजा हमारी। ऑप्शन नंबर कौन सा हो जाएगा? ऑप्शन नंबर सी यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। एक क्वेश्चन बनेगा यहाँ से कि कहाँ पे मनाई जाती है, फेमस कहाँ की है, तो वेस्ट बंगाल। वेस्ट बंगाल की जो दुर्गा पूजा है वो जो है अभी यूनेस्को ने इसे अडॉप्ट किया है, सांस्कृतिक विरासत के रूप में इसे मान्यता दी है। ठीक है, अभी जो है हमारा आज का नाइन्थ लेक्चर था, इससे पहले जो है हमने आठ लेक्चर लिए थे। तो आठवें लेक्चर का रिवीजन जो है, जैसा आप सभी को पता है, वीडियो के एंड में मैं आपको रिवीजन करवा देता हूं। तो ये हमारा कल का लेक्चर था, आठवां लेक्चर, इसका जो है एक बार हम दो मिनट में रिवीजन कर देते हैं। हिमाचल प्रदेश का सबसे अधिक वर्षा वाला स्थान कौन सा है? स्थान की अगर हम बात करें तो धर्मशाला जो है हिमाचल प्रदेश का, इसे हिमाचल प्रदेश का मासिन राम भी कहते हैं, चेरापूंजी भी कहते हैं। क्यों? क्योंकि जो है यहाँ पे सबसे ज़्यादा बारिश होती है हिमाचल प्रदेश में। ठीक है, हिमाचल प्रदेश का सबसे वर्षा वाला स्थान है, सबसे कम वर्षा होती है स्पीति के अंदर, जहाँ पे पचास एम एम मिलीमीटर वर्षा ही होती है, और एवरेज जो हिमाचल प्रदेश की वर्षा होती है वो होती है आपकी सोलह सौ एम एम। हिमाचल प्रदेश किस वर्ष ग श्रेणी का राज्य बना था? तो हिमाचल प्रदेश सी स्टेट का राज्य बना था 1951 से लेकर 1956 तक जो है सी स्टेट का राज्य रहा था। 15 अप्रैल उन्नीस सौ अड़तालीस को हिमाचल प्रदेश का गठन होता है, 30 रियासतों को मिला के। उन्नीस सौ अड़तालीस से इक्यावन तक हिमाचल जो है चीफ कमिश्नर के अंतर्गत रहता है, मुख्य आयुक्त के अंतर्गत रहता है। 1951 से 56 तक जो है हिमाचल सी स्टेट या ग श्रेणी का राज्य रहता है। 56 से 71 तक हिमाचल प्रदेश जो है यूटी रहता है, यानी यूनियन टेरिटरी रहता है, केंद्र शासित प्रदेश रहता है। और 25 जनवरी उन्नीस सौ इकहत्तर को जाके जो है हिमाचल प्रदेश को पूर्ण राज्य का दर्जा जो है वो दिया जाता है और हिमाचल प्रदेश अठारहवां राज्य बनता है।
चिनाब नदी का वैदिक नाम क्या है? चिनाब नदी का जो वैदिक नाम है वो है आशिकनी। चिनाब नदी का जो वैदिक नाम है वो क्या है? आशिकनी। अर्जिकिया किसका वैदिक नाम है? ब्यास नदी का। शतुद्री किसका वैदिक नाम है? सतलुज नदी का। पुरुषनी किसका वैदिक नाम है? रावी नदी का। ठीक है, हिमाचल प्रदेश की सबसे बड़ी नदी कौन सी है? तो चिनाब नदी। अगर हम लंबी नदी की बात करें तो वो है सतलुज, जिसकी जो लेंथ है हिमाचल प्रदेश में वो है 320 किलोमीटर। कुल्लू देश की कहानी किसके द्वारा लिखी गई? ठीक है, ये पुस्तक जो है लालचंद प्रार्थी द्वारा लिखी गई। जीडी खोसला ने हिमालयन सर्किट पुस्तक लिखी। पी एल पांडे ने प्राचीन हिमालय पुस्तक लिखी। जयदेव किरण ने जो है पीड़ पहाड़ आदि पुस्तक लिखी। हिमाचल प्रदेश जुडिशियल अकेडमी की स्थापना कब हुई थी? तो इसकी जो स्थापना थी वो 2005 में हुई थी। कहाँ पे लोकेटेड है? कर्जन हाउस में लोकेटेड है ये। ठीक है, हिमाचल प्रदेश जुडिशियल अकेडमी। महावीर जैन का जन्म कहाँ हुआ था? जो महावीर जैन थे ये चौबीसवें तीर्थंकर थे। इनका जन्म हुआ था 540 बीसी में। कहाँ पे? कुंडग्राम में। ठीक है, वैशाली के निकट कुंडग्राम में जो है इनका जन्म हुआ था। 24 तीर्थंकर हुए हैं टोटल जैन धर्म में। फर्स्ट कौन थे? तो ऋषभदेव थे, जो कि संस्थापक थे हमारे जैनिज्म के। निम्न में से किसे तोता हिंद के नाम से भी जाना जाता है? तो अमीर खुसरो कहाँ से था? मंगोल से था। कहाँ से था ये? मंगोल से था। इसे तोता हिंद के नाम से भी जाना जाता है और तबले का आविष्कारक भी इसे माना जाता है। इन चट्टानों के निर्माण में जैविक अवशेष पाए जाते हैं। तीन तरह की चट्टानें होती हैं, आग्नेय चट्टान, अवसादी चट्टान, रूपांतरित चट्टान। ठीक है, तो अवसादी जो चट्टानें होती हैं इनके जो उदाहरण हैं, डोलोमाइट हो गया आपका, चूना पत्थर हो गया, इनमें जो है आपके जो फॉसिल्स होते हैं या जैविक अवशेष होते हैं वो पाए जाते हैं। डोलोमाइट मैंने आपको बताया था कि बिलासपुर का जो हमारा कोठीपुरा रीजन है वहाँ पे प्रचुर मात्रा में जो है फाउंड हुए हैं। निम्न में से संविधान सभा का स्थायी अध्यक्ष चुना गया है, तो स्थायी यानी परमानेंट अध्यक्ष कौन थे? राजेंद्र प्रसाद जी थे, जो कि भारत के पहले क्या बने थे? कमेंट करके बताइएगा, भारत के क्या थे पहले, प्रधानमंत्री थे या राष्ट्रपति थे? 11 दिसंबर 1946 को इनको परमानेंट हेड बनाया गया। सच्चिदानंद सिन्हा इनसे दो दिन पहले 9 दिसंबर 1946 को जो है अस्थायी अध्यक्ष चुने गए थे, क्योंकि सबसे बुजुर्ग थे इसलिए इन्हें चुन लिया गया था। 9 दिसंबर 1946 को जवाहरलाल नेहरू 13 दिसंबर 1946 को जो है इन्होंने आपका उद्देश्य प्रस्ताव जो है वो जारी किया था। उसके बाद जो है संविधान जो निर्माण था उसका प्रक्रिया थी वो शुरू हो चुकी थी। निम्न में से किसी संविधान सभा का अध्यक्ष हमने कर लिया। नेक्स्ट देखिए, कौन सा अनुच्छेद निर्वाचन आयोग से जुड़ा हुआ है? निर्वाचन आयोग कौन सी है? अखिल भारतीय संस्था है। अखिल भारतीय सेवाएं कितनी हैं भारत में? भारत में तीन अखिल भारतीय सेवाएं हैं, आईएएस, आईपीएस और आईएफएस। ठीक है, और अनुच्छेद कौन सा जुड़ा हुआ है चीफ इलेक्शन कमीशन से? ठीक है, अगर हम यहाँ पे निर्वाचन आयोग से बात करें तो यह है आपका अनुच्छेद तीन सौ चौबीस, तीन सौ चौबीस जो है हमारा जुड़ा हुआ। परमाणु रिएक्टरों में प्रयुक्त यूरेनियम किस आइसोटोप का इस्तेमाल किया जाता है? यूरेनियम का जो आइसोटोप है वो है 235, इसका यूज़ किया जाता है जो हमारे न्यूक्लियर रिएक्टर्स होते हैं वहाँ पे।
नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, मिनीमाता रोग निम्न में से किसकी अधिकता से होता है? ठीक है, मिनीमाता जो रोग होता है ये पारा यानी मरकरी की अधिकता से होता है और ये कहाँ से आया है रोग? ये आता है जापान से। एथलीट फीट बीमारी किसके कारण होती है? एथलीट जो फीट है ये बीमारी किसके कारण होती है? तो ये फंगल डिजीज़ है। ये कौन सी डिजीज़ है? फंगल डिजीज़ है। निम्न में से एक दिसंबर से दस दिसंबर 2021 तक किस राज्य में हॉर्नबिल उत्सव मनाया गया? तो नागालैंड में। एम एस स्वामीनाथन पुरस्कार किसे दिया गया? सातवां, अभी अभी भी हम करके हटे, प्रवीण राव को जो है ये दिया गया। जवाद नामक आय चक्रवात का नामकरण किसके द्वारा किया गया? जवाद जो अभी आपका साइक्लोन आया था इसका नामकरण किया था सऊदी अरब ने। मैंने बताया था आपको कि जो साइक्लोन होते हैं वो आपके एंटी क्लॉकवाइज भी घूमते हैं और क्लॉकवाइज भी घूमते हैं। इनकी जो डायरेक्शन है वो आपकी वेरी करती है किसके हिसाब से कि वो कौन से जो है आपके गोलार्ध में है, ठीक है, कौन से हेमिस्फीयर में है, नॉर्थर्न में है, साउथर्न में है। और जब साइक्लोन आता है, चक्रवात आता है, तो जो सेंटर होता है चक्रवात का, ठीक है, जो सेंटर होता है उसकी तरफ लगता है और सेंटर में जो है प्रेशर क्या होता है, बिल्कुल लो। जो एटमॉस्फेरिक प्रेशर होता है वो बिल्कुल लो होता है सेंटर में साइक्लोन में, और बाहर जो है हाई प्रेशर होता है। और जो एंटी साइक्लोन होता है उसमें सेंटर में हाई प्रेशर और बाहर जो है लो प्रेशर होता है। ये क्वेश्चन मैंने आपके लिए छोड़ा था। मनोहरी गोल्ड चाय किस राज्य से जुड़ी हुई है? तो मनोहरी जो गोल्ड चाय है ये जुड़ी हुई है असम से। असम जो कि नंबर वन प्रोडक्शन किसकी है यहाँ पे? चाय की, ठीक है। चाय की सब नंबर वन प्रोडक्शन में कहाँ पे है? असम में ही है। आज के लिए बस इतना ही। आई होप आपको लेक्चर अच्छा लगा होगा। आज के लिए थैंक यू, टेक केयर।